हेलो दोस्तों, Drishti ias के इन फोकस प्रोग्राम में आप सभी का स्वागत है। बारिश का पैटर्न और मानसून का आना भारत के लिए फसलों के हिसाब से बहुत महत्वपूर्ण होता है। मानसून के समय में जो बारिश होती है उससे कई तरह की फसलों को फ़ायदा होता है, किसानों को फ़ायदा होता है, भूजल स्तर में सुधार होता है और बहुत सारी चीज़ें उसको लाभ दे करके जाती है। लेकिन कई जगहों पर ऐसा होता है कि बारिश ज़्यादा होने से बाढ़ जैसी स्थितियाँ आती हैं। कई बार हम बारिश को देखते हैं तो उन सीज़न के दौरान बारिश होती है, लेकिन कई बार जो बारिश है सीज़न के दौरान ना होकर के कुछ ऐसे महीनों में होती है जहां पर अपेक्षा ना की जा रही हो या फिर उस समय बारिश होने से फसलों को नुकसान होता हो। जलवायु परिवर्तन के दौरान इस तरह की घटनाओं में काफ़ी ज़्यादा वृद्धि हुई है और जो पैटर्न है वो बहुत ज़्यादा असामान्य सा होता जा रहा है। इस साल की अगर हम बात करें तो बीते मार्च के महीने में जो बारिश हुई थी, शुरुआती पंद्रह दिनों में हमें तापमान काफ़ी ज़्यादा बढ़ता हुआ दिखाई दिया और बाद के कुछ समय में, बाद के पंद्रह दिनों के अंतराल में जो बारिश थी वो काफ़ी ज़्यादा होती हुई दिखाई दी, खासतौर से उत्तर पश्चिमी भारत और दिल्ली जैसे क्षेत्रों में। अब इसका एक असर ये हुआ कि इससे गेहूं की फसल, जो कि इस समय काटने का सीज़न आता है या कुछ समय बाद इस फसल की पैदावार हमें प्राप्त होनी होती है, तो इस पर इसका प्रभाव पड़ा। क्या प्रभाव पड़ा ये आज के सीज़न में हम जानेंगे और किस तरह से ये फसल प्रभावित हुई है इसकी तुलना हम पिछले साल की बारिश के दौरान जो स्थितियां घटित हुई थी उससे करेंगे। तो मार्च में हुई अधिक बारिश से कैसे प्रभावित होगी गेहूं की फसल, इसका क्या प्रभाव पड़ेगा और ख़ास तौर से राज्यवार भी परिस्थितियां अलग-अलग हो सकती हैं कि कभी फसल किसी समय में बोई गई, हो सकता है किसी कुछ किसानों ने उस फसल को कुछ समय बाद बोया हो, तो इन सभी स्थितियों को देखेंगे। How excess rain in March could affect the wheat crop in India, चूंकि यह विषय जीएस पेपर मेंस के अंतर्गत भी महत्वपूर्ण है, जीएस पेपर थ्री में आएगा और प्रीलिम्स में भी देखेंगे तो प्रीलिम्स में भी बहुत सारे सवाल इससे जुड़े हुए कृषि से संबंधित पूछे जा रहे हैं। चर्चा में क्यों है देख लेंगे, इसके अलावा इसका क्या प्रभाव पड़ने वाला है ये समझेंगे। दो हज़ार बाईस-तेईस की स्थितियां पिछले साल से कैसे अलग रहीं इसको समझेंगे। बारिश से गेहूं की पैदावार पर क्या प्रभाव पड़ता है इसको जानेंगे, क्या संभावनाएं हैं और क्या निष्कर्ष हो सकता है। इसके अलावा प्रारंभिक परीक्षा से जुड़ा हुआ एक सवाल भी सॉल्व कर लेंगे। यह विषय जीएस पेपर थ्री में अगर आप देखेंगे तो बहुत सारा जो इससे जुड़ा हुआ टॉपिक है वो मेंशन किया हुआ है, जैसे कि मुख्य फसलें, देश के विभिन्न भागों में फसलों का पैटर्न, सिंचाई के विभिन्न प्रकार और सिंचाई प्रणाली, कृषि उत्पाद का भंडारण, परिवहन यानी ट्रांसपोर्ट और विपणन यानी मार्केटिंग, संबंधित विषय और इससे जुड़ी हुई बाधाएं, किसानों की सहायता के लिए ई प्रौद्योगिकी, ये सभी विषय आपके मेंस के सिलेबस में मेंशन किए हुए हैं। तो जीएस पेपर थ्री में ये सभी बातें आती हैं और कृषि इसीलिए बहुत महत्वपूर्ण विषय है, खासतौर से केंद्र सरकार की नीतियाँ, राज्य सरकारों की नीतियाँ सीधे तौर से इससे जुड़ती हैं। और पॉलिसी लेवल पर अगर आप देखेंगे, पॉलिसी मेकिंग के लेवल पर देखेंगे तो भी इस पर जो भी चुनौतियाँ आती हैं वो एक प्रशासनिक अधिकारी को डील करनी होती है, तो इस हिसाब से भी बहुत ज़रूरी है जिस परीक्षा को आप देने जा रहे हैं। तो चर्चा में इसलिए है क्योंकि 2021-22 वित्तीय वर्ष और 2022-23 के बीच में तुलना की गई है और ये पता चला है कि दोनों वर्ष मौसम के बदलाव से रबी की जो फसल है वो काफ़ी असामान्य हुई है। गेहूं रबी की फसल है जो सामान्यतः 15 अक्टूबर से 15 नवंबर के बीच में बोई जाती है। तो इस स्थितियों से अगर आप देखेंगे दोनों ही वर्षों में अलग-अलग घटनाएं हैं, अलग-अलग परिस्थितियां हैं, लेकिन जो परिस्थितियां हैं वो प्रतिकूल हैं और प्रभाव हुआ कि उपज में कमी हुई, खासतौर से गेहूं की हम बात कर रहे हैं। वर्षा में भिन्नता है, तापमान में भिन्नता है, इन दोनों का जो पैटर्न है दोनों वर्षों में अलग-अलग रहा। कई बार ऐसी स्थितियां बनी कि जो फसल है फसल को नुकसान हुआ और दोनों सालों के मौसम में भिन्नता से फसल की उत्पादकता प्रभावित हुई। अब 2021-22 के सीजन में अगर आप देखेंगे तो जो बारिश की स्थितियां हैं वो काफ़ी ज़्यादा हुई, लेकिन उनके महीनों का अंतराल अलग-अलग था, जिससे कह सकते हैं कि कई समय पर उसको फ़ायदा भी हुआ और कई स्थितियों में वहाँ नुकसान हुआ। तो देश में सितंबर 2021 से जनवरी 2022 तक हर महीने सामान्य लंबी अवधि से के औसत से अधिक बारिश हुई है। सामान्यतः जिसको लंबी अवधि की यानी ज़्यादा समय तक चलने वाली बारिश कहते हैं, सामान्य तौर पर जो लंबी अवधि होती है उससे अधिक हुई है। ठीक, इसके अलावा जो औसत अधिकतम तापमान रहा, अगर हम वो मार्च के महीने को देखेंगे तो मार्च का महीना 2021-22 के दौरान सबसे ज़्यादा गर्म रहा है। इस पर अगर आपको याद होगा हमने एक एपिसोड भी किया था इन न्यूज़ प्रोग्राम में कि मार्च के महीने में क्यों बढ़ रही है गर्मी। नहीं देखा होगा, इसका लिंक आपको मिल जाएगा। इसमें आपको वो कारण समझ में आएंगे जिस वजह से उस दौरान गर्मी बढ़ रही थी। और आज के सेशन में हम चर्चा कर रहे हैं उससे पड़ने वाले प्रभावों पर, खासतौर से फसल पर उसका क्या प्रभाव पड़ा। तो गेहूं की फसल के बारे में जानकारी हमने ले ली कि रबी की फसल है, इसकी जो समय है 15 अक्टूबर से 15 नवंबर के बीच में बोई जाती है। और जब इसकी बुआई कर रहे हो तब पर्याप्त नमी पर करना चाहिए और देर से पकने वाली प्रजातियों की बुआई जो है उसको समय से कर देना चाहिए, अदरवाइज जो उपज है उसमें कमी हो सकती है, ऐसा वेबसाइट बताती है। प्रभाव क्या है? तो मार्च 2022 की जो असामान्य गर्मी पड़ी है उसमें गेहूं के उत्पादन में कमी आई है, क्योंकि एक ऐसा चरण होता है जब गेहूं की जो फसल है उसके अंतर्गत बालियों का निर्माण हो रहा हो और उसमें अनाज का दाना बन रहा हो, उसमें पोषक तत्व, प्रोटीन और स्टार्च जैसी मात्रा जुड़ रही हो, तो विकास का ये चरण जब तापमान अगर बहुत ज़्यादा होगा तो जो विकास है वो इस चरण अपनी पूरी प्रक्रिया को नहीं कर पाएगा और उसमें गिरावट आ जाएगी, यानी कि जिस हिसाब से गेहूं का दाना बनना चाहिए वो उतनी मात्रा में या उतना भारी नहीं बन पाएगा और फसल जब काटी जाएगी तो उत्पादन में गिरावट दिखाई देगी। वही हुआ। तो मार्च के मध्य तक अधिकतम तापमान 35 डिग्री सेल्सियस के आसपास रहा। अब कृषि मंत्रालय ने कुछ डेटा जारी किया था जिससे हमें पता चलता है उत्पादन के बारे में। जैसे पिछले साल गेहूं का उत्पादन एक सौ सात दशमलव सात चार मिलियन टन रहा। 2020-21 के अगर आप सर्वकालिक उच्च पैदावार से देखेंगे कि जो कि एक दश, एक सौ नौ दशमलव पाँच नौ मिलियन टन थी, तो उससे गिरावट लगभग एक दशमलव सात फीसद की ही रही थी, ये हमें पता चलता है। अब हम उन महीनों की तुलना करते हैं दोनों ही वर्षों के अंतराल में, जहाँ पर बारिश का पैटर्न अलग-अलग रहा। जैसे 2021-22 जो लाल कलर से आपको दिख रहा है और 2022-23 जो नीले रंग से दिख रहा है, इसमें आपको दिखाई देगा कि सामान्य से जो बारिश है, सामान्य बारिश की तुलना में कितनी वृद्धि हुई है। तो ये वृद्धि दर्शाई गई है। जैसे सितंबर में अगर आप देखेंगे तो 2021-22 में चौंतीस दशमलव नौ फीसद बारिश ज़्यादा हुई। इसी तरह 2022-23 के उसी समय में देखेंगे तो आठ दशमलव चार फीसद। अक्टूबर में आपको दिखाई देगा कि इस वर्ष में ज़्यादा रही। नवंबर में अगर आप देखेंगे तो पचासी दशमलव छियासी फीसद, आठ छः फीसद बारिश दो हज़ार इक्कीस बाईस में ज़्यादा रही। जबकि अगर आप बाईस तेईस को देखते हैं तो यहाँ पर जो बारिश है उसमें गिरावट दर्ज की। अब आप नवंबर से देखते जाएंगे, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, तो फरवरी तक बारिश की स्थितियों में आपको गिरावट दिखाई देती है। उसके बाद अगर आप मार्च में आते हैं तो 2021-22 में मार्च में बारिश बहुत कम हुई थी, जबकि इस साल जो है मार्च में बारिश 25 फीसद से ज़्यादा हुई है सामान्य की तुलना में। तो 2022-23 क्यों अलग रहा? क्योंकि मार्च 2023 में गर्मी की जो संभावना थी वो जताई जा रही थी, जिस तरह से पिछले साल मार्च के महीने में गर्मी पड़ रही थी, और इसके अलावा जो फरवरी का महीना था वो बहुत ज़्यादा गर्म रहा। इस साल हमने देखा कि जो जलवायु परिवर्तन के प्रभाव हैं उसकी वजह से फरवरी के महीने में गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ रही थी। इस पर भी एक सेशन किया हुआ था कि इस साल फरवरी में क्यों बढ़ रही है गर्मी, इसके कारण इस सेशन में बताए हुए हैं, इसका भी लिंक आपको दे दिया जाएगा, तो उसको जाकर के देख लीजिएगा। अब आईएमडी का क्या कहना है? आईएमडी ने बताया कि मार्च 2023 के लिए अधिकतम और न्यूनतम तापमान सामान्य से ऊपर रहने का अनुमान है, यानी कि जैसा सोचा जा रहा था कि इस साल भी मार्च में जो गर्मी है वो अत्यधिक पड़ेगी, तो उस तरह से नहीं पड़ी। कुछ दिन ऐसे थे जो सामान्य से ज़्यादा गर्म थे और बारिश हो जाने की वजह से जो तापमान है उसमें गिरावट भी आई, यानी मार्च ना तो गर्म निकला ना ही सूखा निकला। मार्च 2022 में अगर आप दिल्ली की स्थितियां देखेंगे तो दिल्ली का ही अगर तापमान देखें तो 15 मार्च को 35 डिग्री, 20 मार्च को 38 और 30 मार्च को 40 डिग्री दर्ज किया गया।
इस साल देखें 2023 में तो 12 और 15 मार्च को 34 डिग्री और 31 मार्च को अधिकतम 26 डिग्री के आसपास तापमान दर्ज किया गया था, यानी मार्च इस बार पिछले की तुलना में उस तरह से गर्म नहीं रहा। जबकि फरवरी का महीना अगर आप देखेंगे तो औसत तापमान अगर निकाला जाए तो फरवरी का महीना सबसे गर्म फरवरी के रूप में दर्ज किया गया था। इसलिए हम कह सकते हैं कि ग्लोबल वार्मिंग का प्रभाव, यानी कि जलवायु परिवर्तन का प्रभाव बहुत ज़्यादा फसलों के पैटर्न पर भी दिखाई देने लगा है। ये जो एग्जाम्पल्स हैं आज के सेशन के अंतर्गत हम डिस्कस कर रहे हैं, आप इनको कहीं पर लिख भी सकते हैं, जिससे जब आप जलवायु परिवर्तन का फसल पैटर्न पर प्रभाव लिखेंगे तो यहाँ पर ये उत्तर आपका बन जाएगा। अब 35 डिग्री की जो सीमा है जो इस साल गई है, इसके अंदर ही रहा तापमान। हमने देखा मार्च 2023 में कि चौंतीस डिग्री के आसपास रहा, तो गेहूं के लिए सबसे अनुकूल माना जाता है। मार्च 2023 में वर्षा भी पच्चीस दशमलव आठ फीसद ज़्यादा रही, तो हमें दिखाई देगा दोनों का अंतर कि पिछले साल जो फसल थी समय से पहले पकी और इस साल हमें बेमौसम बारिश दिखाई दे रही है। प्रभाव क्या होगा इसका? अगर बारिश की स्थितियां बनती हैं तो गेहूं पर क्या प्रभाव होता है? देखिए, गेहूं के दाने विकसित होने और पकने की अवधि के दौरान अगर बहुत ज़्यादा गर्मी आ जाए, गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ जाए या बारिश आ जाए या तूफान आ जाए, तो इससे गेहूं की फसल बहुत ज़्यादा प्रभावित हो सकती है, क्योंकि ये फसल इन स्थितियों के लिए बहुत ज़्यादा संवेदनशील होती है। इसमें एक ऐसा समय होता है जब गेहूं के अंतर्गत जो बालियां हैं वो पक रही होती हैं और विकसित हो रही होती हैं। उस समय काल में अगर बहुत ज़्यादा बारिश होती है या फिर अगर बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ती है तो अनाज के पकने में दिक्कत होती है। अगर गर्मी पड़ेगी तो उस तरह से पक नहीं पाएगा, अगर बारिश होगी तो पकने की वजह से वो भारी हो जाएंगी, ये जो आपको यहाँ बालियाँ दिख रही हैं, और फिर ये फसल गिर जाएगी कुछ इस तरह से, तो बहुत ज़्यादा नुकसान होगा। इसके अलावा अगर तूफान जैसी स्थितियाँ आती हैं तो हवा के चलते फसल झुक सकती है, ज़मीन पर गिर सकती है। इसके अलावा पहले के वर्षों में अगर आप देखेंगे तो मार्च में कभी कभार ही बारिश होती थी, जिस हिसाब से किसान अपनी तैयारी करते थे कि फसलों को बोया जाएगा और उस हिसाब से काटा जाएगा। लेकिन अनप्रिडिक्टेड जो पैटर्न है, जो बदलता जा रहा है, उसकी वजह से किसानों को भी दिक्कत हो रही है। अब संभावनाएं क्या-क्या हो सकती हैं? तो भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान नई दिल्ली के एक रिसर्चर हैं, उन्होंने इसके बारे में जानकारी दी है। गेहूं के उत्पादन में कमी फसल की कटाई के दौरान अधिक होगी। क्यों होगी? जब फसल काटी जाएगी तब हमें पता चलेगा कि फसल वास्तविकता में जितनी हमने अनुमान लगाया था उससे कम ही है, क्योंकि फसल अगर भीग जाए और फिर धूप में सूखे तो जो बालियां हैं जिसमें दाने होते हैं वो और भुरभुरी हो जाती हैं और तनों से टूट के गिर जाती हैं। गिर जाने पर फिर उनको उस तरीके से उठाया नहीं जा सकता और कंबाइन हार्वेस्टर मशीनों से जब कटाई होगी तो वे वापस से नहीं मिल पाएंगी। इस हिसाब से भी देखा जा सकता है कि शायद उत्पादन में उस हिसाब से हमें प्राप्ति ना हो। पंजाब और हरियाणा को देखेंगे तो इसके अधिकांश हिस्सों में नवंबर के मध्य से पहले बुआई शुरू हो गई थी, जबकि पूर्वी उत्तर प्रदेश और बिहार के लिए दिसंबर में फसल बोई गई थी, जिसकी वजह से कहा जा सकता है कि जो बारिश है इससे फसल को फ़ायदा हो सकता है और तापमान में गिरावट और दाने भरने की जो समय सीमा है इसमें भी वृद्धि हो सकती है। मतलब कि एक थोड़ा और लंबा समय मिल जाएगा इस साल कि ताकि जो दाने हैं और बेहतर तरीके से भर सके, फसल और बेहतर हो सके। तो ये कुछ ओवरऑल प्रभाव है इसके। अब निष्कर्ष कि अगर उत्पादन में गिरावट आ जाए तो क्या गेहूं के दाम बढ़ सकते हैं? विशेषज्ञों का मानना है कि संभावना कम है, क्योंकि इसके पहले भी हम कई स्थितियों को देख सकते हैं, जैसे Chicago board of trade futures exchange में गेहूं की कीमतें पिछले साल मार्च में 500 डॉलर से अधिक थी, जबकि अब तुलनात्मक रूप से काफ़ी कम है और दो सौ चौवन डॉलर प्रति टन है। रूस यूक्रेन युद्ध के दौरान भी अगर आप देखेंगे तो भारत में जहां उत्पादन बहुत कम हुआ था, गेहूं का रिकॉर्ड स्तर पर कम हुआ था, उसके अलावा वैश्विक परिस्थितियों के चलते भी जो खाद्यान्न की डिमांड थी वो बढ़ गई थी, तब भी कीमत जो थी वो ठीक थी। और आज के समय अगर हम देखेंगे तो उत्पादन कम होने की वजह से जो कीमत है उसके बढ़ने की संभावना कम ही है और विशेषज्ञों का मानना है कि इस बार ऐसा नहीं होगा। इस हिसाब से फसल का जो लाभ है वो मिल सकता है, किसानों को भी हो सकता है, लेकिन जो जलवायु परिवर्तन का प्रभाव है वो सभी स्तरों पर अब फसलों में भी हमें दिखाई देने लगा है और यही आज के टॉपिक का निष्कर्ष है। अब आगे बढ़ने से पहले आपको एक जानकारी दे दें, Drishti IAS ने एनसीईआरटी के लिए एक कोर्स शुरू किया है जो लाइव ऑनलाइन माध्यम से दृष्टि लर्निंग ऐप के अंतर्गत आपको उपलब्ध कराया जाएगा। इसमें एडमिशन्स शुरू हो चुके हैं, तो दिए गए नंबर पर कॉल करके आप अतिरिक्त जानकारी ले सकते हैं। फीस यहाँ पर दी हुई है क्योंकि एनसीईआरटी का वैसे भी अपने आप में वेटेज बढ़ता जा रहा है और अगर आपको थोड़ी भी समस्या लगती है उसको समझने में, पढ़ने में या फिर उसको रिलेट कर पाने में एग्जाम के दौरान, तो आप इसका लाभ ले सकते हैं। अब प्रश्न देखें, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। गेहूं की फसल एक खरीफ की फसल है जिसकी बुआई 15 अक्टूबर से 15 नवंबर के बीच की जाती है। ये फसल दाने विकसित होने और पकने की अवधि के दौरान गर्मी और बारिश तूफान के प्रति संवेदनशील होती है। तो आपको बताना है कि इनमें से कौन सा या कौन से कथन सही है। कमेंट बॉक्स में आप अपना जवाब लिख सकते हैं। आपसे मिलेंगे अगले सेशन में किसी अन्य महत्वपूर्ण विषय के साथ। तब तक पढ़ते रहिए, अपना ख्याल रखिए। शुक्रिया।